अब हम इस चेप्टर में देखेंगे लीनियर एक्वेशन लीनियर एक्वेशन यह हमारा मैट्राइसिस का ही एक एप्लिकेशन है जिसे हम यहाँ पर यूज करने वाले हैं तो लीनियर एक्वेशन के चार टाइप है जिसमें मेरा पहला टाइप है लीनियर डिपेंडेंट एक्वेशन कैसे फैंड करते हैं वह देखेंगे second type है जो मेरा linearly independent equation कैसे find करेंगे वो मेरा second type है third type है non homogeneous equation और जो मेरा fourth type है वो homogeneous equation तो ये चार type को हम detail में study करेंगे so video को लाज सक देखते रहें ताकि आपको जादे से जादे समझ में आए linear equations के बाल में अब हमारे first type की तरफ चलते हैं जो की linearly dependent equation हमें कैसे find करेंगे तो इसके लिए हमें तीन चीज़ का द्यान में रखना है कि पहले तो linearly dependency होने के लिए क्या ज़रूरी है अगर मेरा vector है x1 x2 और ऐसे xn तक मेरे पास vector है वो linearly dependent तब होंगे जब k2 k3 kn तक सब values अन इक्वल होंगे तब ही और मेरा k1 x1 plus k2 x2 plus kn xn का series 0 के बराबर नहीं होगी तब उस vectors को हम linearly dependent vectors बोलेंगे अब यह था linearly dependent होता क्या है अब इसे solve करने के लिए हमें दो टाइप दो step की ज़रूरत पड़ेगी जिसमें हम पहले तो rank of matrix find करेंगे उसके बाद check करेंगी कि अगर मेरी rank of matrix number of unknown variable से कम है तब जाके मेरी मेरा equation linearly dependent है वरना वो linearly independent होगा तो यह था linearly dependent equations कैसे solve करते हैं इसके बारे में हम examples लेंगे ताकि हमें clear idea आजाएगा कि linearly dependent equations को solve कैसे करते हैं तो वीडियो को लास्ट सक देखते रहें ताकि आपको linearly dependent equation के वार में जाधतर समझें करते हैं एक पाई झाल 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 झाल